नमस्कार, आप देख रहे हैं the fact India और मैं हूं आपके साथ Pooja Jadaun. प्रदेश में लोकसभा चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही हैं। सभी प्रत्याशी अपनी जीत को सुनिश्चित करने के लिए हर तरह के प्रयास कर रहे हैं। कांग्रेस एक अलग ही रणनीति को लेकर काम कर रही है और बीजेपी कांग्रेस प्रत्याशियों के पुराने रिकॉर्ड खंगालने का काम कर रही है। अब बीकानेर से कांग्रेस प्रत्याशी की मुश्किलें बढ़ गई हैं, जिससे नामांकन भी रद्द हो सकता है। इसके पीछे की पूरी कहानी आपको बताते हैं। राजस्थान के बीकानेर लोकसभा क्षेत्र से कांग्रेस प्रत्याशी govind ram meghwal की ओर से नामांकन पत्र में दिए शपथ पत्र में आपराधिक रिकॉर्ड छिपाने के आरोप में जिला निर्वाचन अधिकारी को शिकायत की गई है। भाजपा कार्यकर्ता की ओर से की गई शिकायत में बताया गया है कि गोविंद राम के खिलाफ पुलिस थाना जयनारायण व्यास कॉलोनी बीकानेर में हिस्ट्री शीट खुली हुई है। कोर्ट में भी साल दो हज़ार सत्रह का एक मामला लंबित होना बताया गया है। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि क्या कांग्रेस प्रत्याशी govind ram meghwal का नामांकन रद्द हो सकता है? जिला निर्वाचन अधिकारी को पेश शिकायत में बीजेपी ने आरोप लगाया है कि गोविंद राम के खिलाफ आपराधिक मामलों के साक्ष्य थाने में उपलब्ध हैं। नामांकन पत्र में दिए शपथ पत्र में ये जानकारी उन्होंने नहीं दी है। ऐसे में तथ्यों की जांच करके meghwal का नामांकन रद्द किया जाए। शिकायत के साथ ही पुलिस वेबसाइट पर थाने के हिस्ट्री शीटर्स की सार्वजनिक सूचना की कॉपी संलग्न की गई है। बीकानेर पुलिस अधीक्षक तेजस्विनी गौतम का ये कहना है कि जयनारायण व्यास कॉलोनी थाने में govind ram meghwal के खिलाफ पुरानी हिस्ट्री शीट खुली हुई है। हिस्ट्री शीट एक बार खोलने के बाद उस समय के दर्ज मामलों का निस्तारण होने के बाद भी बंद नहीं की जा सकती। अब सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या अब govind ram meghwal का नामांकन रद्द होगा? आपको बता दें कि पूर्व मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के करीबियों में से govind ram meghwal को बीकानेर से टिकट मिला है। उनके सामने बीजेपी के arjun ram meghwal हैं, जो वर्तमान में केंद्रीय मंत्री भी हैं। इससे मुकाबला दिलचस्प हो गया है। इस पर आपके विचार हमारे साथ साझा करें और बने रहें the fact India के साथ। ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.